नमस्कार, आप देख रहे हैं news world india, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका GoodMorningIndia की खबरों में। कोरोना संकट के बीच महाराष्ट्र के अस्पतालों में एक के बाद एक बड़े हादसे हो रहे हैं। नासिक के जाकिर हुसैन अस्पताल में ऑक्सीजन लीकेज की वजह से अभी 22 कोरोना मरीजों की मौत का मामला ठंडा भी नहीं हुआ था कि मुंबई के विरार स्थित विजय वल्लभ अस्पताल में आग लग गई। इस हादसे में 13 कोरोना मरीजों की मौत हो गई है। मुंबई के विरार स्थित विजय वल्लभ अस्पताल में शुक्रवार सुबह आग लगने से कोविड के 13 मरीजों की जलकर मौत हो गई। फायर डिपार्टमेंट के मुताबिक अस्पताल के आईसीयू में 17 मरीजों का इलाज चल रहा था। सुबह सवा तीन बजे शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लगी। साढ़े पांच बजे तक आग पर काबू पा लिया गया। मिली जानकारी के अनुसार विजय वल्लभ अस्पताल के मरीजों को नजदीकी अस्पताल में भर्ती कराया जा रहा है। मौके पर आला अधिकारी पहुंचे हुए हैं। अभी अस्पताल प्रबंधन की लापरवाही पर कोई कार्रवाई नहीं की गई है। आपको बता दूं कि नासिक में 22 कोरोना मरीजों की भी जान चली गई थी। नासिक के जाकिर हुसैन अस्पताल में ऑक्सीजन टैंक लीकेज होने से 22 कोरोना मरीजों की मौत हो गई थी। ऑक्सीजन टैंक में लीकेज की वजह से अस्पताल में ऑक्सीजन की सप्लाई ठप पड़ गई थी। इससे अस्पताल में भर्ती 22 मरीजों की मौत हो गई थी। ये मरीज वेंटिलेटर पर थे। नासिक के जाकिर हुसैन अस्पताल में जिस वक्त यह हादसा हुआ उस समय 170 कोरोना मरीजों का इलाज चल रहा था। हादसे के बाद मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने मामले की उच्च स्तरीय जांच के आदेश दिए थे। साथ ही मुख्यमंत्री ने हादसे में मारे गए लोगों के परिजनों को पांच पांच लाख रुपए देने का ऐलान भी किया था। देश में कोरोना महामारी का प्रचंड रूप देखने को मिल रहा है। अस्पताल में ऑक्सीजन नहीं बची है, बिस्तर नहीं बचे हैं, इलाज के अभाव में मरीज दम तोड़ रहे हैं। ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करके जानकारी दी है कि वो आज coronavirus से बिगड़ती स्थितियों पर मीटिंग लेंगे। मिली जानकारी के अनुसार मोदी शुक्रवार के दिन सुबह नौ बजे यानी कि आज कोरोना के ऊपर एक इंटरनल मीटिंग लेंगे। इसके बाद 10 बजे वो कोरोना से सबसे अधिक प्रभावित राज्यों के मुख्यमंत्रियों से कोरोना की स्थिति पर मीटिंग करेंगे। इसके बाद वो साढ़े बारह बजे देश के बड़े-बड़े ऑक्सीजन उत्पादकों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से चर्चा करेंगे और ऑक्सीजन उत्पादन बढ़ाने के उपयोगों पर बात भी कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट के chief justice of India S A Bobde आज रिटायर हो जाएंगे। एस ए बोबडे अपने 14 महीने के कार्यकाल में 90 दिन ही फिजिकल सुनवाई पर आए। आज जब वो रिटायर होंगे तो भी कोर्ट सिर्फ अर्जेंट मामले ही सुन रहा होगा। रिटायरमेंट समारोह वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होगा। जस्टिस बोबडे का स्थान जस्टिस एन वी रमना लेंगे। 24 अप्रैल को वो चीफ जस्टिस का पदभार संभालेंगे। जस्टिस रमना 17 फरवरी 2014 को सुप्रीम कोर्ट के जज बने थे। हालांकि रमना ज्यादा समय तक सीजेआई पद पर काम नहीं कर सकेंगे क्योंकि उनके कार्यकाल में 2 साल से भी कम का समय बचा है और वो 26 अगस्त 2022 को रिटायर हो जाएंगे। संगीत की दुनिया में मशहूर नदीम श्रवण की जोड़ी टूट गई है। गुरुवार को म्यूजिक डायरेक्टर श्रवण राठौर का मुंबई के एस एल रहेजा अस्पताल में निधन हो गया। वो कोरोना संक्रमण से जूझ रहे थे, उन्हें कई चिकित्सीय समस्याएं भी थी और वो वेंटिलेटर पर थे। रहेजा अस्पताल की डॉक्टर कीर्ति भूषण ने इस खबर की पुष्टि की और बताया कि श्रवण राठौर का कोरोना के चलते मल्टी ऑर्गन फेलियर होने से निधन हो गया। श्रवण राठौर को हृदय से संबंधित गंभीर समस्याएं थी। मधुमेह और कोरोना से सेहत को और ज्यादा नुकसान पहुंच रहा था। उनके बेटे संजीव को भी अस्पताल में भर्ती कराया गया क्योंकि वो भी कोरोना पॉजिटिव मरीज के संपर्क में आए थे। म्यूजिक डायरेक्टर श्रवण राठौर छियासठ वर्ष के थे। वो अपने पीछे दो बेटों संजीव और दर्शन को छोड़ गए हैं। नब्बे के दशक में नदीम श्रवण की जोड़ी बेहद मशहूर थी। उनकी हिट फिल्मों में आशिकी, दिल है कि मानता नहीं, साजन, परदेस, सड़क समेत कई और शामिल हैं। रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के युवा बल्लेबाज देवदत्त पडिक्कल ने आईपीएल करियर का अपना पहला शतक जड़ा। आईपीएल 14 के सोलहवें मैच में राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ देवदत्त ने नाबाद 101 रन बनाए। देवदत्त ने मुस्ताफिजुर रहमान की गेंद पर चौके के साथ इक्यावन गेंदों पर अपना शतक पूरा किया। देवदत्त ने अपनी पारी में 11 चौके और 6 छक्के जड़े। उनकी इस पारी की बदौलत आरसीबी ने राजस्थान रॉयल्स को 10 विकेट से करारी मात दी है। देवदत्त पडिक्कल आईपीएल में शतक जड़ने वाले तीसरे युवा बल्लेबाज हैं। उन्होंने 20 साल दो सौ नवासी दिन में ये उपलब्धि हासिल की है। आईपीएल में सबसे कम उम्र में शतक लगाने का रिकॉर्ड मनीष पांडे के नाम है। पांडे ने 2009 में 19 साल में दो सौ तिरपन दिन की उम्र में शतक जड़ा था। दिल्ली कैपिटल्स के मौजूदा कप्तान ऋषभ पंत 20 साल 218 दिन की उम्र में शतक जड़कर इस मामले में दूसरे स्थान पर हैं। GoodMorningIndia की खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए news world india.